नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आ रही है अफगानिस्तान से। आपको पता होगा पंजशीर यही एक ऐसा प्रोविंस बचा था अफगानिस्तान के अंदर जिसको तालिबान अभी तक कैप्चर नहीं कर पाया था, लेकिन यहां पर तालिबान के द्वारा क्लेम किया गया है कि उसने पंजशीर को कैप्चर कर लिया है। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, heavy celebratory gun fire in Kabul after reports emerge about Taliban take over of Panjshir. तो इसके बारे में अभी तक जो भी डिटेल है हमारे पास, इस समय एग्जैक्टली हो क्या रहा है, दोनों साइड का क्या कहना है, वो मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है या फिर study I Q dot com पर जा सकते हैं, जहां पर आपको सभी कोर्सेज बहुत कम दाम पर उपलब्ध करा दिए जाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम यहां पर इसके बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि आज सुबह से, इनफैक्ट कल मैं देर रात को देख रहा था, यह खबर आ चुकी थी कि जो तालिबान है और बहुत सारे जो सोर्सेज हैं उनका यह कहना था कि पंजशीर के ऊपर जो पूरा कब्जा है वो ये तालिबान ने कर लिया है। इसकी लोकेशन काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है, पहले भी हमने डिस्कस किया हुआ है, लेकिन जैसा कि आप देख सकते हो ये अफगानिस्तान का मैप है और यहां पर जो काबुल है जिसको फिफ्टींथ ऑफ अगस्त को टेक ओवर कर लिया था तालिबान ने, और इसके करीब डेढ़ सौ किलोमीटर ऊपर नदर्न साइड में आप देख पाओगे ये छोटा सा प्रोविंस है। इनफैक्ट पूरे नदर्न रीजन में सबसे छोटा प्रोविंस है पंजशीर, जो कि कभी भी तालिबान के अंडर में नहीं आया था। हमेशा से यहां पर रेसिस्टेंस मूवमेंट देखने को मिलता था और अभी भी इस बार भी यहां पर कुछ हद तक आप कह सकते हो जो रेसिस्टेंस है तालिबान के खिलाफ वो दिखाया जा रहा था। तो यही जो पर्टिकुलर प्रोविंस है उसको भी कब्जा कर लिया है तालिबान के द्वारा, ऐसा कहना है। क्योंकि मैं आपको बता दूं जो लीडर्स हैं रेसिस्टेंस मूवमेंट के जो लीडर्स हैं, जैसे अहमद, अहमद मसूद आपने सुना होगा, अमरुल्लाह सलेह हो गए, उनका यह कहना है कि नहीं अभी तक ये प्रोविंस हमारे ही कब्जे में है। आप देख सकते हो तालिबान के द्वारा उनके जो कमांडर है उनका यह बयान आया है कि by the grace of Allah almighty यहाँ पर जो ये पूरा प्रोविंस है हमने अपने कब्जे में ले लिया है। एंड ये जो ट्रबल मेकर्स हैं, एक प्रकार से जो रेसिस्टेंस दिखा रहे थे उनको ट्रबल मेकर्स कह रहे हैं, दे हैव बीन डिफीटेड और ये अब हमारे कमांड में आ चुका है। इनफैक्ट यहां पर जब ये सारी खबर आ रही थी तो कल देर रात से ही कई सारे वीडियो सामने आ रहे थे जहां पर गन फायर, हवा में गोलियां चलाई जा रही थी, सेलिब्रेशन मनाया जा रहा था कि फाइनली जो पंजशीर है वो भी फॉल हो चुका है। लेकिन ऑफिशियली अगर आप देखो कोई भी इमीडिएट एज सच कोई रिपोर्ट यहां पर कंफर्म हंड्रेड परसेंट हम ये नहीं कह सकते कि क्या पूरी तरह से ले लिया गया होगा, क्योंकि यहां पर जो रेसिस्टेंस मूवमेंट है आपको पता है, नदर्न अलायंस हो गया, इस तरह के कुछ जो ग्रुप्स हैं वो आपस में मिले और यहां पर एक प्रकार से एंटी तालिबान फोर्स खड़ा करने की कोशिश कर रहे थे। इनफैक्ट यहां पर जो सबसे आगे थे आपको पता होगा जो वाइस प्रेसिडेंट रह चुके थे अभी तक अमरुल्लाह सलेह, अब वो लीड कर रहे थे इन सारी चीजों को। उनके द्वारा यहां पर बोला गया है कि हमारे फोर्सेस ने अभी तक गिव अप नहीं किया है, there is no doubt we are in difficult situation, हम बहुत ज्यादा मुसीबत में हैं इस समय पंजशीर के अंदर, लेकिन यह कहना कि हमने गिव अप कर दिया है और तालिबान के अंदर आ चुका है, ये, ये गलत होगा। We have held the ground, we have resisted.
और इसके अलावा और भी कुछ रेसिस्टेंस लीडर्स हैं, उनके द्वारा भी बताया गया है कि ये जो खबर आ रही है कि तालिबान ने पूरी तरह से टेक ओवर कर लिया है पंजशीर को, ये गलत है। तो मैं दोनों तरफ के पिक्चर आपको देने की कोशिश कर रहा हूं। और यहां पर इनफैक्ट एक और चीज खबर सामने आई कि पाकिस्तानी मीडिया के अंदर काफी ज्यादा ये न्यूज सर्कुलेट हो रहा था कि पंजशीर जो है वो तालिबान ने फाइनली ले लिया है। और इसको लेकर भी अहमद मसूद, ठीक है, आपको पता होगा कि अहमद शाह मसूद के बेटे हैं जिन्होंने रेसिस्टेंस दिखाया था 2001 में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो यहां पर जो अहमद मसूद हैं उनका भी ये कहना है कि नहीं, ये झूठ है, जो भी पाकिस्तानी मीडिया के अंदर दिखाया जा रहा है वो गलत है। इनफैक्ट यहां पर एक और मैं आपको न्यूज बता दूं, पहली बार ये ऑफिशियल तरीके से, वैसे तो सबको पता था कि पाकिस्तान की तरफ से भी कई सारे फोर्सेस भेजे गए हैं, तालिबान के साथ वो मिलकर लड़ रहे हैं, लेकिन यहां पर पहला जो प्रूफ है वो देखने को मिला। आप देख सकते हो एक आईडी पाया गया है पंजशीर के अंदर और यहां पर देखा गया है कि किस तरह से तालिबान के साथ मिलकर ये लड़ रहे थे। इस तरह का कुछ आईडी बताया जा रहा है, ये न्यूज में आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहां पर अगर आप देखो अभी तक जो भी कुछ हुआ है पंजशीर के अंदर, बहुत हैवी कैजुअलिटीज बताई जा रही हैं, काफी लोग वहां पर मारे गए हैं। ऑल्दो सबसे पहले यह प्रयास चल रहा था कि जो तालिबान फोर्सेज हैं और जो एंटी तालिबान फोर्सेज हैं दोनों के बीच में किसी प्रकार का सेटलमेंट हो जाए, नेगोशिएशन हो जाए, लेकिन ये नेगोशिएशन जो है वो आपका विफल रहा, कोई भी परिणाम इसका नहीं निकल पाया। और इसके बाद से तालिबान ने भी अपनी पूरी ताकत लगा दी ताकि पंजशीर को लिया जाए, और पंजशीर के अंदर जो लोग हैं उन्होंने भी अपनी पूरी ताकत लगा दी कि हम इसको गिव अप नहीं करेंगे। और अभी तक करीब बताया जा रहा है कि करीब तीन सौ, चार सौ इस तरह के नंबर्स बताए गए हैं कि तालिबान फाइटर्स वहां पर मारे जा चुके हैं और 40 तालिबानियों को यहां पर जिंदा भी पकड़ा गया था, यह भी बताया गया है बाई एनआरएफए। अब देखिए एनएफआरए क्या है, बेसिकली वही जो अलायंस मैंने आपको बताया ना, इसको बोला जा रहा है national resistance front of Afghanistan, तो यह भी यहां पर बताया गया है। इसके अलावा एक और सामने रिपोर्ट आ रही थी, यहां पर मैं आपको सभी न्यूज बताने की बेसिकली कोशिश कर रहा हूं। एक और खबर यह आ रही थी कि जो अमरुल्ला सलेह हैं, देखिए अमरुल्ला सलेह अभी तक कौन थे, वो वो आपके वाइस प्रेसिडेंट थे। तो जब हामिद करजाई अफगानिस्तान छोड़कर चले गए तो इन्होंने अपने आप को प्रेसिडेंट डिक्लेयर कर दिया। अमरुल्ला सलेह का देखोगे तो कई बार उनके फोटोज वगैरह लगातार पोस्ट हो रहे थे मीडिया के अंदर, आ, सोशल मीडिया पर। तो पहले ये खबर आई कि अमरुल्ला सलेह भी छोड़कर जा चुके हैं, ऐसा कल से, कल देर शाम से ये रिपोर्ट आ रहा था। ऑल्दो यहां पर उनके द्वारा वापस से फिर बताया गया सोशल मीडिया पर, देखिए ये जो खबर आ रही है कि मैं मैं अफगानिस्तान छोड़कर जा चुका हूं, वो भी यहां पर गलत है। इनफैक्ट यहां पर उनके द्वारा सोशल मीडिया पर कई सारे एक्सपीरियंसेस शेयर किए गए। उनके द्वारा इल्जाम लगाया गया कि किस तरह से जो तालिबान है वो ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस को ब्लॉक कर रहा है। अब देखिए कोई भी वॉर होता है, किसी भी दो फोर्सेस के बीच में लड़ाई होती है, तो हमेशा से ये उस समय देखने को मिलता है जो ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस है वो हमेशा देना चाहिए। अब यहां पर बताया गया उनके द्वारा कि किस तरह से जो तालिबान है वो पूरी तरह से जो जो फोन हो गया उसको शट डाउन कर दिया है, इलेक्ट्रिसिटी को शट डाउन कर दिया है। जैसे कि आपको मैंने यहां पर मैप में दिखाया कि ये ये आपका लैंड लॉक्ड है, वो इंटरनेशनली कहीं पर बाउंड्री उसको नहीं मिलती है, तो जो भी आपका एयर के माध्यम से मदद किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर उनका कहना है कि जो तालिबान है उसने पूरी तरह से हमें जो है ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस देने से मना कर दिया है। इनफैक्ट उनके द्वारा यह भी बताया गया कि पिछले 23 वर्षों से यहाँ पर जो इमरजेंसी हॉस्पिटल था जो स्टार्ट किया गया था उसको कभी भी ब्लॉक नहीं किया गया था तालिबान के द्वारा, लेकिन अभी इस समय तालिबान ने उसको भी ब्लॉक कर दिया है, जिसकी वजह से हम हॉस्पिटल्स को भी एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। और इसी की वजह से उन्होंने अपील किया है पूरे विश्व को, यूनाइटेड नेशंस को, कि आप इस चीज़ को नोटिस करिए और हमारी मदद करिए। ऑल्दो यहाँ पर मदद की अगर हम बात करें तो सिर्फ तजिकिस्तान ही एक ऐसा देश है जिस जहाँ पर ऑफिशियली कुछ खबर आ रही थी कि वो एयर के माध्यम से, एयरलिफ्ट के माध्यम से कुछ चीज़ें उनको प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं। अभी हामिद करजाई प्रेसिडेंट बने हुए थे अफगानिस्तान के, उसके पहले आपको याद होगा वो थे, सॉरी सॉरी अभी तक क्या है कि अशरफ गानी ये प्रेसिडेंट बने हुए थे अफगानिस्तान के, लेकिन उसके जस्ट पहले आप देखोगे तो हामिद करजाई काफी लंबे समय तक अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट थे। तो वो भी अफगानिस्तान के अंदर हैं। बताया जा रहा है कि उनके द्वारा बोला गया है ये जितनी भी फाइटिंग चल रही है इसको बंद कर देना चाहिए, दे शुड स्टॉप फाइटिंग, और यहां पर किसी न किसी प्रकार का जो सेटलमेंट है वो आपस में कर लेना चाहिए। तो ये पूरी अभी तक जो भी जानकारी थी मैंने आपको दे दिया। जहां तक Panjshir Valley की बात है तो देखिए अगेन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस इसलिए भी है क्योंकि अगर आप देखोगे ये हिंदू कुश जो माउंटेन रेंज है उससे आपका घिरा हुआ है और बहुत ही कम एक्सेस पॉइंट है वहां से जाने के लिए। इनफैक्ट वहां से एक रिवर बहती है जिसके नाम पे ये पड़ा था आपका पंजशीर रिवर होती है, और वो आपका काबुल रिवर में जाकर मिल जाती है। और काबुल रिवर आपको पता है जैसा कि ये इंडस रिवर पाकिस्तान के अंदर जाकर वो मिल जाता है। तो उसका जो लोकेशन है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जिसकी वजह से उसको अभी तक किसी ने कैप्चर नहीं कर पाया था। जहां तक अमरुल्ला सलेह की बात है जो कि रेसिस्टेंस अभी तक दिखा रहे थे, उनके बारे में भी मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। बेसिकली वो ताजिक फैमिली से बिलोंग करते हैं। ये बेसिकली अगेन एक एथनिसिटी है अफगानिस्तान के अंदर। सबसे बड़ा एथनिक आपको पता होगा वो आपका पश्तून है, उसके बाद ताजिक, ताजिक आपको मिलेंगे 24% के आसपास। तो 1972 में इसका जन्म होता है ताजिक फैमिली में, और अगेन ये जो रेसिस्टेंस मूवमेंट जिस पर्टिकुलर रीजन में चल रहा है वहीं पर इनका जन्म हुआ था, और ये काफी यंग एज से रेसिस्टेंस मूवमेंट में जुड़ गए थे। इनफैक्ट यहां पर जो रिपोर्ट सामने आती है उसमें बताया जाता है कि 1996 में जो अमरुल्ला सलेह हैं उनकी बहन को बहुत ज्यादा टॉर्चर किया गया था तालिबान के द्वारा, और इसी की वजह से हमेशा से उनका जो परसेप्शन है तालिबान के खिलाफ जो है वो हमेशा बदल गया और वो हमेशा अगेंस्ट हो गए तालिबान के। तो ये भी एक कारण है, उसका बैकग्राउंड आपको पता चलना चाहिए। और जाने से पहले इस समय न्यू गवर्नमेंट को लेकर क्या है ये अपडेट मैं आपको बता दूं। कल ही मैंने आपको बताया था कि वहां पर जो गवर्नमेंट होगी वो एक प्रकार से जो ईरान में सिस्टम चलता है सुप्रीम लीडर का, वो भी आपको कुछ हद तक अफगानिस्तान में देखने को मिलेगा। लेकिन जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होगा वो होंगे आपके मुल्ला अब्दुल घानी बरादर। बरादर बेसिकली वही पर्सन है जिन्होंने तालिबान को फाउंड किया था, ठीक है। उमार, एक तो उमार था और दूसरा बरादर था। तो बरादर जो है वो आपका हेड करेगा गवर्नमेंट को, एक प्रकार से प्राइम मिनिस्टर का पद या प्रेसिडेंट, इस तरह से आप कह सकते हो, ठीक है। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये पूरा अभी तक जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट था मैंने बता दिया है। अभी एग्जैक्टली कोई खबर तो नहीं आई ऑफिशियली, क्योंकि कंफर्म नहीं कर सकता, इतना आसान नहीं है, लेकिन तालिबान ने काफी हद तक कह दिया है कि हमने Panjshir Valley को अपने अंडर में ले लिया है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर कि जो अफगानिस्तान के अंदर मुस्लिम पॉपुलेशन है उसका कितना परसेंटेज आपको देखने को मिलेगा, कितना परसेंटेज मुस्लिम पॉपुलेशन है आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको सिंपली हमारे ऐप को डाउनलोड करना है। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.